नमस्कार, आप देख रहे हैं Punjab Kesari, मैं आपके साथ हूं ज्योति शर्मा। तेलंगाना विधानसभा चुनाव के लिए गुरुवार यानी 30 November को मतदान जारी है, यानी आज से मतदान तेलंगाना में जारी हो चुका है। वहीं इस बीच खबर सामने आई है कि AIMIM के चीफ Asaduddin Owaisi को जिस polling booth पर वोट करना है वह शुरू काफी देर से हुआ। बताया जा रहा है कि ऐसा तकनीकी कारणों के चलते हो रहा है। यह polling booth Rajendra Nagar में है जिसका नंबर तीन सौ संतानवे है। ऑल इंडिया मजलिस ए इत्तेहादुल मुस्लिम यानी AIMIM नौ सीटों पर चुनाव लड़ रही है। तेलंगाना में कुल दो हज़ार दो सौ नब्बे उम्मीदवार विधानसभा चुनाव लड़ रहे हैं। इनमें से कई वीआईपी कैंडिडेट जैसे कि सीएम केसीआर, उनके बेटे और मंत्री केटी रामाराव, प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष ए रेवंत रेड्डी और बीजेपी के लोकसभा सदस्य बी संजय कुमार और डी अरविंद भी शामिल हैं। राज्य में कितने सेंटर, वोटिंग सेंटर बनाए गए हैं, इसे भी जानना जरूरी है। तो आइए हम जानते हैं कि आखिर राज्य में, तेलंगाना राज्य में जो चुनाव चल रहा है उस दौरान कितने वोटिंग सेंटर बनाए गए हैं। राज्य में गुरुवार यानी आज सुबह सात बजे से वोटिंग शुरुआत हो गई। तेलंगाना में एक चरण में मतदान हो रहा है। ऐसे में सभी एक सौ उन्नीस सीटों पर एक बार में ही वोट डाले जाएंगे। वोटों की गिनती तीन दिसंबर को होने वाली है। राज्य भर में पैंतीस हजार छह सौ पचपन मतदान केंद्र बनाए गए हैं, जहां कुल तीन दशमलव दो छह करोड़ रजिस्टर्ड मतदाता हैं। तेलंगाना विधानसभा चुनाव के लिए दो दशमलव पांच लाख से अधिक कर्मचारी को ड्यूटी पर लगाया गया है। तेलंगाना में पहली बार दिव्यांगों और अस्सी वर्ष से अधिक उम्र के मतदाताओं को घर पर मतदान की सुविधा प्रदान की जाएगी। वहीं दूसरी ओर सुबह सात बजे से जारी वोटिंग में नेता से लेकर अभिनेता तक भी अपनी कतार में खड़े होकर वोट डालते हुए दिखाई दिए। वहीं दूसरी तरफ बात करें तो पीएम मोदी ने लोगों से वोट की अपील की है। तेलंगाना चुनाव चल रहा है, इस दौरान पीएम मोदी के द्वारा सभी से अपील की गई है सोशल मीडिया के दौरान कि सभी वोट डालें। जैसे कि तेलंगाना में वोटिंग शुरू है, पीएम मोदी ने अपने सोशल मीडिया हैंडल यानी एक्स पर ट्वीट कर लिखा है कि मैं तेलंगाना के अपने बहनों और भाइयों से रिकॉर्ड मतदान की अपील करता हूं। उन्होंने आगे कहा कि साथ ही फर्स्ट टाइम वोटर्स से भी अपील है कि वह भी अपने मत अधिकार का बढ़ चढ़ कर इस्तेमाल करें। वहीं अब देखना काफी दिलचस्प होगा कि आखिर इस चुनाव में किसकी हार होती है, किसका जीत होता है, किसका भाग्य उदय होता है। लेकिन फिलहाल अभी जो है दृश्य यही सामने आ रही है कि सभी बढ़ चढ़कर इस मतदान का हिस्सा बन रहे हैं, अपना मताधिकार प्रयोग कर, मताधिकार का उपयोग कर रहे हैं, जो एक कहें तो हमारे लोकतंत्र के लिए एक बहुत बड़ा पर्व होता है जो लोग तेलंगाना में दिखाई दे रही हैं। नेतागण और साथ में अभिनेतागण भी इस कतार में खड़े होकर पूरे हर्षोल्लास के साथ खड़े हैं और अपना मताधिकार प्रयोग करने के लिए काफी उत्सुक भी दिखाई दे रहे हैं।